नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 23 जुलाई 2023 की हिमाचल प्रदेश की शाम 5 बजे की टॉप 10 ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करते हैं शाम 5 बजे की सभी टॉप 10 ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। हिमाचल वेदर, बारिश से दुश्वारियां बरकरार, कालका शिमला हाईवे पर भूस्खलन, वाहनों की आवाजाही बाधित। बारिश के कारण जगह जगह भूस्खलन से दुश्वारियां बरकरार हैं। राज्य के ग्रामीण क्षेत्रों में सैकड़ों सड़कें ठप पड़ी हैं। रविवार सुबह तक राज्य में दो नेशनल हाईवे सहित तीन सौ चौंसठ सड़कें वाहनों की आवाजाही के लिए बंद थी। हिमाचल सड़क बंद, रस्सी के सहारे पहाड़ी से नीचे उतारी बोलेरो कैंपर, वीडियो वायरल। तस्वीरें आप देख सकते हैं। प्रदेश के कुल्लू जिला में तीन सप्ताह पहले हुई भारी बारिश व ब्यास नदी में आई बाढ़ के बाद हालत अभी सामान्य नहीं हुए है। ग्रामीण क्षेत्रों की सड़कें बंद पड़ी हैं। तस्वीरें आप देख सकते हैं। तो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में तीन सप्ताह पहले हुई बारिश व ब्यास नदी में आई बाढ़ के बाद हालात अभी सामान्य नहीं हुए हैं। ग्रामीण क्षेत्रों की सड़कें बंद पड़ी हैं। गांव में लोग स्वयं ही सड़कें ठीक करने के साथ अपनी गाड़ियां जान जोखिम में डालकर सड़क के पार पहुंचा रहे हैं। गारसा घाटी के तहत आने वाली गारसा शाह सड़क पधारा नामक जगह पर भूस्खलन के चलते बंद है। सड़क बंद होने के कारण दूसरी तरफ बोलेरो कैंपर गाड़ी भी फंसी थी। इस कैंपर को गाँव के लोगों की ओर से जान जोखिम में डालकर पहाड़ी से नीचे उतारा गया। कैंपर में रस्सी लगाई थी, लेकिन खतरा अधिक था। तस्वीरें आप देख सकते हैं। कुल्लू न्यूज़, कुल्लू जिले में 5 अगस्त तक बंद रहेंगे सरकारी और निजी स्कूल, लगातार खराब मौसम के चलते लिया फैसला। कुल्लू जिले में लगातार जारी बारिश, जगह जगह भूस्खलन के चलते सभी सरकारी तथा निजी स्कूलों को 5 अगस्त तक बंद रखने का फैसला लिया गया है। अग्निवीर भर्ती, बिलासपुर में अग्निवीरों की भर्ती रैली 3 सितंबर से, एडमिट कार्ड सेना की वेबसाइट पर अपलोड। सेना भर्ती कार्यालय हमीरपुर के निदेशक कर्नल बी एस भंडारी ने बताया कि रैली के लिए पात्र उम्मीदवारों के admit card W W dot join Indian army dot N I C dot in पर अपलोड कर दिए हैं। हिमाचल अब 1 अगस्त को हिमाचल के आपदा प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करेंगे नितिन गडकरी, टूर प्रोग्राम बदला। नितिन गडकरी के हिमाचल दौरे के कार्यक्रम में फिर बदलाव हुआ है। गडकरी अब मंगलवार 1 अगस्त को हिमाचल प्रदेश के आपदा प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करेंगे। ओपीएस इन हिमाचल, अलग अलग खातों में जमा होगा कर्मियों का अंशदान, असमंजस खत्म। पुरानी पेंशन योजना ओपीएस के तहत लाए गए कर्मचारियों का असमंजस अब खत्म हो गया है। इन कर्मचारियों का सरकारी अंशदान अलग अलग खातों में जमा होगा। सोलन न्यूज़, मौत के छह साल बाद जिंदा बताकर हड़प ली किसान की पाँच बीघा जमीन, जाने पूरा मामला। मृतक की बेटे की शिकायत के आधार पर न्यायालय के आदेशों के बाद मामला दर्ज किया गया है। यह मामला करीब तीन दशक पुराना है और उस समय सारा रिकॉर्ड भी ऑफलाइन होता था।
सीएम सुक्खू ने चंबा में बयासी दशमलव चौदह करोड़ की विकासात्मक परियोजनाओं का किया उद्घाटन और शिलान्यास। तस्वीरें आप देख सकते हैं। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने रविवार को चंबा दौरे के दौरान जिला के लिए बयासी दशमलव चौदह करोड़ रुपए की लागत की विकासात्मक परियोजनाओं के लोकार्पण और शिलान्यास किए। उन्होंने चार दशमलव पाँच करोड़ रुपए की लागत से निर्मित राजकीय सहस्रबादी बहुतकनीकी महाविद्यालय के छात्रावास, चील बंगला में बानवे दशमलव अठानवे लाख रुपए से निर्मित मुख्यमंत्री लोक भवन, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बनीखेत के लिए एक दशमलव निन्यानवे करोड़ रुपए से निर्मित ओपीडी खंड, नागरिक अस्पताल चुवाड़ी के लिए एक दशमलव अड़तालीस करोड़ रुपए से निर्मित कर्मचारियों के आवासों, तीन दशमलव छब्बीस करोड़ रुपए से निर्मित राज्य कर एवं आबकारी उपायुक्त के कार्यालय भवन और राज्य सतर्कता एवं भ्रष्टाचार निरोधी विभाग चंबा के अतिरिक्त अधीक्षक के कार्यालय, पंडित जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा महाविद्यालय एवं अस्पताल में उनतालीस करोड़ रुपए की लागत से निर्मित एमबीबीएस विद्यार्थियों के लिए छात्रावास, आवासीय परिसर व नर्सों के लिए छात्रावास का लोकार्पण किया। दिल्ली जाएँगे सीएम सुक्खू, आपदा से प्रदेश में हुए नुकसान को लेकर पीएम और गृह मंत्री से करेंगे भेंट। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का पहली बार चंबा पहुँचने पर आज भव्य स्वागत किया गया। उन्होंने प्रदेशवासियों को अंतर्राष्ट्रीय मिंजर मेले की शुभकामनाएँ देते हुए कहा कि मेले में मेले एवं त्यौहार हिमाचल प्रदेश की धरोहर और संस्कृति के प्रतीक भी हैं। उन्होंने कहा कि यह आयोजन हमें अतीत से जुड़ने का अवसर प्रदान करते हैं और परंपराओं को संरक्षित रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू का होली दौरा होली होली दौरा रद्द, खराब मौसम के चलते गग्गल एयरपोर्ट पर हुई लैंडिंग। खराब मौसम के चलते मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का होली घाटी का दौरा रद्द हो गया है। इसके चलते होली घाटी की जनता की उम्मीदों को भी बड़ा झटका लगा है। सड़क बंद होने से मंडी तक नहीं पहुँच पाए सेब, गुस्से में बागवान ने नाले में बहा दिया। वीडियो तस्वीरें, वीडियो वायरल तस्वीरें आप देख सकते हैं। हिमाचल प्रदेश के ऊपरी इलाकों में इन दिनों सेब का सीजन जोरों पर है, लेकिन प्रदेश में भारी बारिश के चलते जगह जगह सड़कें बंद पड़ी हुई हैं। सड़कें बंद होने का सीधा असर बागवानों पर पड़ रहा है, क्योंकि बागवान अपनी सेब फसल को मंडियों तक नहीं पहुंचा पहुँचा पा रहे, जिसके चलते उन्हें काफ़ी नुकसान झेलना पड़ रहा है। मन्नत से ठीक हुआ बेटा तो रिक्शे पर दिव्यांग पत्नी को लेकर मणिमहेश यात्रा पर निकला एमपी का राजू। तस्वीरें आप देख सकते हैं। गश्त कर रही पुलिस को देखकर भागा युवक, चर्च के साथ किया गिरफ्तार। तस्वीरें देख सकते हैं। धर्म धर्मपुर से न्यूज़ है। टीहरा पुलिस ने करनोहल भराड़ी के पास एक युवक को बाईस दशमलव पैंतालीस ग्राम चरस के साथ पकड़ा। जानकारी के अनुसार टीहरा पुलिस के जवान करनोहल में गश्त पर था। उसी समय उसी समय पाछड़ू की तरफ से एक युवक पैदल भराड़ी की तरफ जा रहा था। पुलिस को सामने देखकर वह एकदम घबरा गया और पीछे मुड़कर भागने लगा। पुलिस के जवानों ने पीछा करते हुए कुछ ही दूरी पर उसे धर दबोचा। इस दौरान उपरोक्त युवक ने अपनी जेब से कोई वस्तु निकालकर सड़क किनारे फेंक दी। पुलिस जवानों ने जब युवक से भागने तथा सड़क किनारे फेंकी गई वस्तु के बारे में पूछा तो वह कोई संतोषजनक उत्तर नहीं दे पाया।
नेरवा से सेब लेकर जा रही पिकअप पलटी, चार की चालक की गई जान। हिमाचल प्रदेश में बिगड़े मौसम में बीच मौसम के बीच हादसे हो रहे हैं। इन दिनों सेब सीजन चला हुआ है और सड़कों की दयनीय हालत के बीच बागवान के लिए सेब मंडियों तक पहुंचाना कठिन काम है। इसी बीच चौपाल उपमंडल के तहत नेरवा से उत्तराखंड के विकास नगर जा रही सेब से लदी एक पिकअप हादसे का शिकार हो गई। इस हादसे में नेरवा के युवक की जान चली गई। मोहिनी सूद बनी inner wheel inner wheel club Solan city की प्रधान। तस्वीरें आप देख सकते हैं। मोहिनी सूद ने कहा कि वह निष्पक्षता व ईमानदारी के साथ कार्य करेंगी। समाज सेवी पुष्प अरुण व सुमन कौशल ने बाढ़ प्रभावित परिवारों को बांटा राशन। तस्वीरें आप देख सकते हैं। इंदौरा से न्यूज़ है। पोंग बांध से ब्यास नदी में लगातार छोड़े जा रहे पानी के कारण इंदौरा विधानसभा क्षेत्र के मंड क्षेत्र में आई बाढ़ के कारण बहुत से परिवारों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इंदौरा प्रशासन ने प्रभावितों के रहने का इंतजाम किया है। साथ ही अम्ब अब मंड क्षेत्र के बाढ़ पीड़ित परिवारों को की सहायता के लिए क्षेत्र के समाज सेवी भी खुलकर सहयोग करने में जुट गए हैं। सावन माह में मां नैना देवी को झूला झुला रहे हैं श्रद्धालु। तस्वीरें आप देख सकते हैं। विश्वविख्यात शक्तिपीठ श्री नैना देवी जी में इन दिनों पंजाब के श्रद्धालुओं द्वारा सावन के झूले डाले गए हैं, जहां श्रद्धालु माता को झूला झुलाते नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।